Hello दोस्तों, मैं कन्हैया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेस एंड स्टडी से जुड़ी टिप्स एंड अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो दोस्तों, पहले वाली वीडियोस की तरह आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में हम तीन चीज़ कवर करने वाले हैं। एक तो आपके पॉलिटी के क्वेश्चन प्लस Geography और कुछ इंपॉर्टेंट जो रिसर्च सेंटर होते हैं जो कि पूछे ही जाते हैं, लाइक 2020 में भी पूछा गया था एक रिसर्च सेंटर, तो इस प्रकार रिसर्च सेंटर से भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हम ये तीनों चीज़ें आज की वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी प्रकार की वीडियोस देखने को मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम पॉलिटी के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, then उसके बाद हम कुछ रिसर्च सेंटर देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, then last में हम डिस्कस करेंगे Geography के क्वेश्चन, वो वाले बहुत इंपॉर्टेंट है तो वो ज़रूर देखना, ठीक है। इस वीडियो से आपको दो तरह से बेनिफिट हो सकता है, एक ये कि आपकी रिवीजन हो जाएगी, प्लस और कुछ क्वेश्चन जो आपने बिल्कुल नहीं पढ़े होंगे उनके बारे में आप जान लेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को अब शुरू करते हैं और देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, राज्यों का भाषाई आधार पर गठन किस वर्ष किया गया था? तो 1956 में। और जो आयोग बना था वो राज्य पुनर्गठन आयोग 1953 में फजल अली की अध्यक्षता में वो बनाया गया था। तो उसके आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया था और इस आधार पर जो पहला राज्य बना था वो आपका आंध्र प्रदेश था। Then second question है, बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि दी गई है, वो किस दौरान दी गई थी? तो वो होम रूल आंदोलन के दौरान बाल गंगाधर को लोकमान्य की उपाधि दी गई थी। Then third है आपका, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो वो आपका अनुच्छेद 32 है। और इसको कहा किसने था संविधान की आत्मा और हृदय? तो ये आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा और हृदय कहा था। क्यों? क्योंकि इसी के तहत आपके जो मौलिक अधिकार हैं सुरक्षित रहते हैं, क्योंकि अगर उनका कहीं उल्लंघन होता है तो आप अनुच्छेद 32 के तहत और अनुच्छेद 226 के तहत न्याय पाने के लिए न्यायपालिका में जा सकते हैं। Then fourth देखते हैं, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो सर सैयद अहमद खान अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे। फिफ्थ है आपका, लोकसभा चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन किस वर्ष की जनगणना के बाद किया जाएगा? तो ये आपका 2026 की जनगणना के बाद ये काम किया जाएगा। सिक्स्थ है आपका, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने the Indian sociologist नामक पत्रिका आरंभ की थी? तो ये आपका श्यामजी कृष्णा वर्मा ने की थी। सेवन्थ है आपका, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो 1875 में ये मैडम ब्लेवटस्की एवं कर्नल ऑलकॉट द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है आपका, प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? तो 14 राष्ट्रीय दलों को प्रथम लोकसभा चुनाव में मान्यता दी गई थी। और एक क्वेश्चन पिछली बार से आया था कि आम चुनाव हुए थे 1952 में, उस चुनाव में लोकसभा के चुनाव के साथ और किस क्षेत्र के चुनाव हुए थे? तो उसका सही आंसर था विधानसभा, ठीक है। नेक्स्ट आपका, महात्मा गांधी ने किसकी मृत्यु पर कहा था भारतीय सौरमंडल के सितारा डूब गया है? तो ये लाला लाजपत राय की मृत्यु पर महात्मा गांधी ने ये टिप्पणी करी थी।
लास्ट है आपका बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल ने ये उपाधि उन्हें दी थी। अब देख लेते हैं हम इम्पोर्टेंट रिसर्च सेंटर, जो कि जहां से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लास्ट 2020 का पेपर था उसमें भी एक क्वेश्चन पूछा गया था। जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करके रख रखे हैं, उन सभी को देख लेते हैं। तो पहला भारतीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, और यही वाला क्वेश्चन वहाँ पे पूछा गया था 2020 के पेपर कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है, तो ये आपका देहरादून में है। फिर है आपका भारतीय वन्य जीव अनुसंधान संस्थान, ये भी आपका देहरादून में है, यानी कि वन और वन्य जीव दोनों आपके देहरादून में है। और वनस्पति की बात करें तो वो आपका फिर लखनऊ में है। फिर है केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान, तो ये इज्जत नगर में है। फिर नेक्स्ट है राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान, ये आपका नागपुर में है। फिर है राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान संस्थान, ये आपका बीकानेर में है। और जो ऊँट का मेला लगता है वो आपके राजस्थान के पुष्कर में लगता है, सबसे बड़ा ऊँट का मेला है ये एशिया के, ठीक है। तो ये आपके पुष्कर में राजस्थान में लगता है ऊँट मेला। राष्ट्रीय भू भौतिक अनुसंधान संस्थान ये हैदराबाद में है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान ये आपका नागपुर में है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली में है। भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान ये प्रयागराज में है। और फिर है केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान करनाल में है, और करनाल में ही आपका डेयरी अनुसंधान है। भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान बंगलोर में है। फिर भारतीय वन सर्वेक्षण केंद्र देहरादून में है। फिर है नेक्स्ट आपका प्राकृतिक इतिहास का राष्ट्रीय संग्रहालय, ये नई दिल्ली में है। सलीम अली पक्षी विज्ञान तथा प्राकृतिक इतिहास ये केंद्र कोयम्बटूर में है। और नेक्स्ट आपका भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण कोलकाता में है। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण कोलकाता, ये भी। नेक्स्ट है राष्ट्रीय वानिकी अनुसंधान संस्थान झांसी, केंद्रीय मरुस्थल अनुसंधान संस्थान जोधपुर, और भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में है। भारतीय मौसम वेधशाला ये आपका पुणे में है। फिर आपका जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान चंडीगढ़ में है। राष्ट्रीय वनस्पति विज्ञान संस्थान लखनऊ में, जैसे मैंने ऊपर बताया था। फिर है केंद्रीय खनन अनुसंधान, ये आपका धनबाद में है, ठीक है। और ये लास्ट के सेकंड कि भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान ये आपका कोलकाता में है। और इसके साथ ही केंद्रीय ईंधन अनुसंधान ये आपका जादूगोड़ा झारखंड में है। तो ये जितने भी रिसर्च सेंटर थे वो आपके डिस्कस हो गए हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक पूछा जा सकता है अगर 2020 की तरह ही क्वेश्चन पेपर सेट किया जाएगा तो, ठीक है। तो ये आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देख लेते हैं Geography के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पूछे जा सकते हैं, या फिर आपकी जनरल अवेयरनेस के भी ये होने चाहिए कि ये आपको पता होने चाहिए, क्योंकि ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है। पहला है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है? तो तो 23.30 डिग्री ये अपने अक्ष पर झुकी है और इसी को हम कर्क रेखा के नाम से जानते हैं। ठीक है, उत्तर में 23.30 को हम कर्क रेखा कहते हैं और दक्षिण में 23.30 को हम मकर रेखा कहते हैं। ठीक है, और बीच वाली रेखा को भूमध्य रेखा या फिर विषुवत रेखा के नाम से जानते हैं। सेकंड है हमारा सौर मंडल पृथ्वी का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन है, तो हमारा पृथ्वी है, इसे नीला ग्रह भी कहते हैं। और फिर नेक्स्ट है सौर मंडल के सबसे बड़े ग्रहों में पृथ्वी का स्थान कौन सा है? तो पांचवा स्थान है। पहला स्थान है वो आपका बृहस्पति ग्रह है, then उसके बाद शनि है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है? तो 12,756 किलोमीटर है। इसी तरह इसका ध्रुवीय व्यास 12,714 किलोमीटर है। नेक्स्ट आपका पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व दिशा में घूमती है। देखिए, पृथ्वी की घूर्णन गति से आपके दिन और रात होते हैं और इसके परिक्रमण से आपका साल बदलता है। नेक्स्ट हमारा पृथ्वी की किस गति से दिन और रात होता है? तो मैंने बता दिया कि घूर्णन गति से दिन और रात होता है और पृथ्वी की किस गति से साल बनते हैं? तो आपका परिक्रमण गति से। ठीक है, पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा करने में कितना वक्त लगता है? तो सौर वर्ष, ये आप सभी जानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है प्रत्येक सौर वर्ष या कैलेंडर में कितना समय बढ़ जाता है? तो 6 घंटे। और आप कमेंट में ये बताइएगा जो भारत की याम्योत्तर रेखा है वो कितने डिग्री पे गुजरती है और किन किन राज्यों से गुजरती है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा आकार और बनावट की दृष्टि से पृथ्वी किस ग्रह के समान है? तो शुक्र ग्रह के समान है, क्योंकि इसका शुक्र की बहन भी कहा जाता है और शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है और सबसे गर्म ग्रह है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा पृथ्वी को नीला ग्रह किस लिए कहा जाता है? तो पानी की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह कहा जाता है। और नीला क्यों दिखती है पृथ्वी? जो पानी होता है, जो समुद्र होता है उसका पानी नीला क्यों दिखता है? तो ये प्रकाश के प्रकीर्ण की वजह से दिखाई देता है। फिर नेक्स्ट आपका सूर्य के बाद पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी, ये आपका सबसे निकटतम तारा है पृथ्वी। फिर नेक्स्ट है पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो चंद्रमा एकमात्र उसका उपग्रह। फिर नेक्स्ट है चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन क्या कहलाता है? तो सेलेनोलॉजी इसका अध्ययन कहलाता है। फिर अगला है चंद्रमा पर धूल के मैदान को क्या कहते हैं? तो शांति सागर से कहते हैं। जीवाश्म ग्रह किसे कहा जाता है? तो चंद्रमा को कहा जाता है। चंद्रमा किसकी रोशनी से चमकता है? तो सूर्य की रोशनी से चमकता है और इसीलिए ये एक उपग्रह है, क्योंकि इसकी अपनी एक चमक नहीं है, अपनी एक रोशनी नहीं है। फिर नेक्स्ट है समुद्र में उठने वाले ज्वार भाटा की वजह क्या है? तो अपेक्षित सूर्य एवं चंद्रमा की शक्तियों का अनुपात 11:5 होता है, ये इसका एक कारण है। चंद्रमा पर पाए जाने वाले चट्टानों में किस धातु की मात्रा सबसे अधिक है? तो टाइटेनियम सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में पाया जाता है। अगला है आपका पृथ्वी से चंद्रमा का कितना प्रतिशत भाग दिखाई देता है? तो 57% भाग इसका दिखाई देता है। 23वां चंद्रमा धरती की परिक्रमा एवं घूर्णन गति में कितना दिन लेता है? तो 27 दिन और 8 घंटे लेता है। चंद्रमा पर कब अंतरिक्ष यात्री ने पहुंचने में सफलता प्राप्त की? तो ये आपका 21 जुलाई 1969 को। फिर अगला है चंद्रमा पर पहली बार पहुंचने वाले यात्री किस यान से गए थे? तो अपोलो 11। और 28वां प्रकाश चक्र क्या है? तो वैसी वैकल्पिक रेखा जो पृथ्वी के प्रकाश और अप्रकाशित हिस्सों में बांटती है उसे हम प्रकाश चक्र कहते हैं।
अगला है पृथ्वी के परिभ्रमण की दिशा क्या है? तो पश्चिम से पूर्व हमने ऊपर डिस्कस कर लिया था। तो ये वीडियो आपको थोड़ा सा आपके प्रिपरेशन में हेल्प करेगी और इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल के साथ जुड़े। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में।